रामधारी गुपता उच्च गती अभ्यास खंड एक प्रतिलेकन संख्या एकरान में वबानवे कती 80 प्रतिमिनट बेरेडी 3,2,1 स्टार्ट महोदय हमारे यहां अशान्ती क्यों होती रहती है इसलिए नहीं की पुलिस वालों की संख्या बहुत कम है अशान्ती इसलिए होती रहती है की समाज में उच नीच है और लोग अनुभव करते हैं की उन्हें नियाय नहीं मिल रहा है विराम कानून और व्यवस्था की समस्या केवल भारत में ही नहीं है विराम मैं आपसे अमरीका की और देखने को कहूंगी मैं कहूंगी की आप अन्य अनिक विक्सित देशों की और निगाह डाले जहां न पैसे की कमी है न रोजगार की न दुनिया के सुक साधनों की विराम मैं आपको विश्वास दिला सकती हूं की एक अकेली इस्तरी जितने सुरक्षित भाव से कोलकाता या दिल्ली की सडकों से गुजर जाती है उतनी उन देशों के अनेक शहरों से नहीं गुजर सकती पैरा गुचरात को क्या सहता दी गई क्या आपने इसके आकडे देखने का कश्ट किया है मैं यहां कागस पत्र लेकर नहीं आई हूँ विराम लेकिन मैं कह सकती हूँ की गुजरात को भारत के कई राज्यों की अपेक्षा अधिक सहायता मिली है आपने एक या दो विशेश परियोजनाओं की चर्चा की है प्रतेक परियोजना पर उसकी अवश्यक्ता के अनुसार विचार किया जाएगा और अवश्यक्ता का यह अभी प्राय नहीं है की अमुक फर्म या व्यवसाय ग्रह को क्या मिलता है अवश्यक्ता का आश्य यह है की उससे देश को अपने पावों पर खड़े होने में सहायता मिलती है या नहीं पैरा हमें उर्वरकों की अवश्यक्ता है हम उन्हें प्राप्त करने के लिए सभी संभव उपाय कर रहे हैं लेकिन हम वदेशी कंपनियों के हाथ बिक कर उर्वरक नहीं पाना चाहते और जब तक मैं सत्तारूड हूँ मैं ऐसा नहीं होने तूंगे चाहे कैसा भी दबाव क्यों न पड़े अगर आप छीकना चाते हैं तो विश्वास रखिए आप मुझसे ज़्यादा जोर से नहीं छीक सकते इसका मुझे आप से कहीं ज़्यादा अनुभव है विराम प्रतिक मामले को तब तक तै किया जाएगा जब वह विचार के लिए उठाया जाएगा जब तक डाटा परियोजना का संबंध है वह योजना अभी सरकार के सामने नहीं आई है विराम यदि वह आएगी तो उस पर वैसी अन्य योजनाओं की तरह समुचित विचार किया जाएगा अतीत में हमने कई बातों पर जल्दबाजी से काम लिया और आज हम उसका फल भुगत रहे हैं आप महानु भावों को इस पर लिखी गई अनेक पुस्तकों के नाम बता सकती हूँ जिनके लेखक ने तो भारतिय है और ने ही आदर्शवादी विराम पैरा महादय प्रतेक कदम फूख कर रखना होता है और हो सकता है की हम कुछ वर्ष गमा दे विराम लेकिन स्वतंतृता गमाने की अपेक्षा वहे अच्छा होगा विराम स्वतंतृता का अर्थ केवल अपनी सरकार होना नहीं होता वलकि उसका अर्थ होता है की हम निर्णे स्वयम कर सकें पिराम हो सकता है की वे निर्णे गलत हो लेकिन वे हमारे निर्णे भारत के निर्णे होने चाहिए हमें कपड़ा उद्योग की समस्याओं का भी समाधान करना है हमने आधुनिकी करन के लिए विदेशी सहयता की आवश्यक्ता को सुईकार किया है विराम योजना आयोग ने कपड़ा उद्योग के लिए एक कारिय कारी दल नियुक्त किया था जिसने इसकी समस्याओं पर विचार किया विराम सिद्धान्त रूप में यह निर्णय किया गया की वित्य अभी करनों के द्वारा धन उपलब्द कराया जाए विराम हम अब वित्य संस्थाओं से बतचीत कर रहे हैं कि इन उद्देश्यों के लिए उधार की शर्ते कैसे उधार बनाई जा सकती है विराम पहरा आपने बंगलूर की घटनाओं और बंबई के लिए गए हमारे कुछ निर्णयों की भी चर्चा की है आप यह भूल गए हैं कि वे निर्णय वास्तों में कांग्रेस द्वारा पिछले आम चुनावों के शिग्र बात किये गए थे उन पर कारिय समीती में विचार विमर्ष एक और राय से सहमती हुई थी और बाद में उन्हें अखिल भारतिय कांग्रेस कमेटी ने सुईकार किया था बंगलूर में हमने केवल मोटे तौर पर नए सिरे से दिशा निर्देश दिया था इसमें कोई संदेह नहीं की जब तक देश उस दिशा की और न बढ़े तब तक वह प्रगती नहीं कर सकता विराम मैं नहीं समझती की आदर्शवात और व्यावहारिक्ता को एक दूसरे से अलग किया जा सकता है सभी देशों को अपनी प्रगती किसी न किसी सिद्धान्त पर आधारित करनी होती है प्रश्न केवल यह नहीं है कि भारत में क्या हो रहा है बलकि प्रश्न परिवर्तन की उस लहर का है जो दुनिया भर में देखी जा सकती है विराम यहां अनुशासन और धैरिय के अभाव के बारे में काफी कुछ कहा गया है विराम मैं समझती हूँ कि इन शब्दों का प्रयोग करने से पहले आपको इनका अर्थ ठीक से समझ लेना चाहिए आप शायद इसे अनुशासन कहेंगे कि इंगलेंड में जो लोगों से बेगार ली जाती थी और उनसे दुर्व्यवहार किया जाता था या छोटे छोटे बच्चे अंधेरी खानों में काम करने के लिए जाते थे और अंधे होकर बाहर निकलते थे विराम जब वे इन सब के प्रती विद्रोह करते थे तो आप शायद उसे अनुशासन हीनता कहेंगे पूर्विराम